हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं सभी? आई होप सभी ठीक होंगे, पढ़ाई लिखाई सभी की अच्छी चल रही होगी। डियर स्टूडेंट्स, जैसे कि आपको पता हमारा चैप्टर चल रहा है force and laws of motions, इसकी थ्योरी हमने पढ़ ली है और एक लेक्चर हमने NCERT का ये वाले क्वेश्चंस कर लिए हैं NCERT के, राइट। तो पेज नंबर मीन्स 118 के हमने क्वेश्चंस कर लिए हैं। आज हमारा लेक्चर नंबर कौन सा है? सेवन्थ है। आज हम क्वेश्चंस करेंगे पेज नंबर 126 टू 127। आपके दो पेजेस हैं NCERT के, एक है 126 और दूसरा है 127। यहाँ से हम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे आज। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, मैं एक बार आपके लिए जूम कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा विजिबल हो पाए। बाय the way मैं रीड तो करूँगा ही करूँगा। तो क्वेश्चन क्या है? If action is always equals to reaction, explain how horse can pull a cart. आपको मैंने पढ़ाया था न्यूटन थर्ड लॉ, उसमें क्या बताया था? हर एक्शन का क्या होता है? इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन होता है, है ना। F A B equals to minus F B A. तो ये बताया हुआ है मैंने आपको। हर एक्शन का मीन्स इक्वल एंड ऑपोजिट क्या होता है? रिएक्शन होता है। बोलता है अगर हर एक्शन का इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन होता है तो जो आपका हॉर्स होता है उसके पीछे जो कार्ट लगी होती है, है ना, उसको कैसे पुल कर पाता है, ये हमें बताना है, एक्सप्लेन करना है। इस चीज़ को समझने के लिए देखो कैसे काम होता है ये, मैं एक बार समझा देता हूँ आपको। देखिए जैसे आपके मान लीजिए ये हॉर्स है, मैं ऐसे रफली डायग्राम बना रहा हूँ, ये देखिए ये हॉर्स है, उसकी मैं सिर्फ पाँव बना रहा हूँ हॉर्स का, ठीक है। अब जैसे इस हॉर्स ने इस अर्थ को इस तरफ पुश किया, प्रेस किया जैसे ही, तो मैंने क्या बताया था, मैंने वॉकिंग आपको सिखाई थी ना कैसे वॉक करता है कोई भी ह्यूमन, तो ऐसे सेम हॉर्स इस तरफ Force लगाता है, जैसे ही अर्थ के ऊपर Force ऐसे नीचे की तरफ लगाई जिस तरफ मैंने एरो बनाया है, बिल्कुल इसके इक्वल एंड ऑपोजिट आपकी क्या लगती है, ये क्या हो जाएगी आपका एक्शन हो जाएगा। तो इस तरफ क्या हो जाएगा, रिएक्शन हो जाएगा। यानी कि अगर आप इस तरफ क्या लगा रहे हो, Force लगा रहे हो, बिल्कुल इक्वल एंड ऑपोजिट क्या होगी आपकी Force लगेगी। मीन्स ये इस तरफ लग रही है तो आपकी दूसरी Force जो रिएक्शन की Force होगी वो किस तरफ होगी, इस तरफ होगी। अब ये जो Force होती है ये रिस्पॉन्सिबल होती है क्या करने के लिए, हॉर्स को चलाने के लिए इस डायरेक्शन में, ठीक है। अगर ये रिएक्शन की Force, यानी कि अगर घोड़े ने ज़्यादा जोर से, यानी कि हॉर्स ने ज़्यादा जोर से, ज़्यादा Force के साथ अर्थ को प्रेस किया होगा, Force लगाई होगी, तो जो रिएक्शन होगी वो भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। अगर रिएक्शन ज़्यादा होगी तो घोड़े को इस तरफ जो Force मिल रही है एक किस्म की वो क्या है, ज़्यादा मिलेगी, और उसके कारण जो आपकी कार्ट लगी होती है हॉर्स के साथ वो भी क्या करने लगेगी, चलना शुरू हो जाएगी।
समझ गए बात को? अगर ये जो रिएक्शन की Force है ये कम होती है तो ये जो कार्ट है कई बार क्या होता है, नहीं चल पाता। आपने देखा होगा अगर कार्ट का वेट और हॉर्स का वेट दोनों को मिला के अगर ज़्यादा हो जाए और हॉर्स जो है नीचे पाँव धीरे धीरे लगा रहा है तो जो कार्ट और हॉर्स होगा वो धीरे धीरे चलेगा। अगर ये नीचे पाँव जोर जोर से मारेगा और रिएक्शन भी क्या होगी, ज़्यादा Force से मिलेगी। अगर ज़्यादा Force से मिल रही है, ये जो कार्ट और हॉर्स है ये दोनों क्या करेंगे, ज़्यादा स्पीड से चलेंगे, ज़्यादा velocity से चलेंगे। तो अल्टीमेटली क्या है, यहाँ पे वही बात समझाई हुई है। When the horse walk in forward direction with cart attached to it, it exert force in backward direction. Force क्या करता है, पीछे की तरफ Force लगाता है, किसके ऊपर, अर्थ के ऊपर, on the earth, and equal force in the opposite direction. Equal force जो कि क्या होती है, ऑपोजिट डायरेक्शन में लगती है, किस तरफ, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, है ना, आगे की तरफ, इस तरफ लगी थी, ठीक है। अच्छा, फिर is applied on the horse by the earth, ये जो आगे की तरफ Force लगी थी, है ना, इसको मैं एक बार इरेज कर देता हूं। देखिए, तो ये जो Force लगी थी किस तरफ लगी थी, हॉर्स के ऊपर, इस तरफ लगी थी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में लगी थी, है ना। The force move the horse and the cart forward, और जो हॉर्स होता है ये क्या करता है, मूव करता है। ये जो Force होती है ये क्या करती है, मूव करती है किसको, हॉर्स को और कार्ट को, किस तरफ, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। इतनी सी बात क्लियर होगी। आगे, the velocity at which the horse can move, बोलता है जो वो velocity जिसके साथ वो जो आपका हॉर्स है मूव कर सकता है by applying force on the earth, किसके ऊपर डिपेंड करता है, depend on the mass of the earth and the mass of the cart attach to it. तो दोनों के मास के ऊपर डिपेंड करता है कि जो हॉर्स है वो कितनी velocity के साथ आगे की तरफ चलेगा, वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, mass of the horse and mass of the cart, ठीक है। द हैवियर द कार्ट, जितनी भारी कार्ट होगी उतना वो क्या करेगा, धीरे धीरे चलेगा, उतना स्लोअर भी मोशन होगा हॉर्स का एंड कार्ट का। अच्छा, फिर for a given amount of force applied by the horse on the earth, if the cart is too heavy, अगर कार्ट बहुत ज़्यादा हैवी होगा, the force exerted by the horse on the earth will be insufficient to even overcome the force of inertia. बोलता है अगर जो हॉर्स है जो अर्थ के ऊपर Force लगा रहा है अगर वो बहुत ज़्यादा कम होती है, या मैं यूं कहूँ जो कार्ट है वो बहुत ज़्यादा क्या होती है, हैवी होती है, और जब जो हॉर्स है वो Force लगाएगा अर्थ के ऊपर, वो क्या होगी, इनसफिशिएंट होगी, पूरी नहीं होगी। किस लिए, ताकि जो हॉर्स और कार्ट क्या कर सके, फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव कर सके। ये सारी एक्सप्लेनेशन थी, मेन जो आंसर था आपका ये था, ये तो आपको करना ही करना है इतना सा, बाकी आगे की एक्सप्लेनेशन भी कोशिश करनी है आपने करनी है, इंपॉर्टेंट है। Second question, Explain why it is difficult for a fireman to hold a hose which eject large amount of water at high velocity. Same question है ये भी उसी की तरह। क्या कहता है, बोलता है जो आपका देखो फायरमैन आपने देखा होगा, उनके पास एक पाइप सी होती है, पाइप के आगे ऐसे होस लगा होता है ना, ऐसे आगे पाइप सी छोटी सी लोहे की पाइप सी लगी होती है जिससे वो पानी को कंट्रोल करता है। तो वो फायरमैन के ऐसे यहाँ से वाटर निकलता है बहुत ज़्यादा velocity से, बहुत तेज़ी से पानी निकलता है। तो उसको जब पकड़ना होता है तो इस फायरमैन को बहुत ज़ोर से अच्छे से Force लगा के पकड़ने रख, पकड़ के रखना होता है। अगर वो अच्छे से पकड़ के नहीं रखेगा तो ये पाइप क्या होती है, दूर से भाग जाती है हाई velocity के साथ। तो बोलता है ऐसा क्यों होता है, वही रीज़न है न्यूटन्स थर्ड लॉ। क्या कैसे कहता है, बोलता है जब भी आप फायरमैन जब अपनी पा-, वो पाइप यूज़ कर रहा होता है, जब वो पाइप यूज़ कर रहा है तो उसके होस के अंदर से जब वाटर निकलता है बहुत ज़्यादा velocity से निकलता है, ठीक है। अब इसके अंदर से जो वाटर निकला बहुत ज़्यादा velocity से निकला, क्यों निकला, क्योंकि वहाँ पे क्या लगी होती है, मोटर लगी होती है, जब पंप लगा होता है वो पंप जब मोटर बहुत ज़्यादा Force लगाता है इस वाटर के ऊपर, और इस Force किस तरह डायरेक्शन में लग रही है, जिस तरफ मैं एरो बना रहा हूँ फॉरवर्ड डायरेक्शन में लग रही है। According to Newton third law equal and opposite force लगती है आपकी इस तरफ। अगर ये पानी अगर ज़्यादा velocity से इस तरफ जाएगा तो किसके कारण गया, क्योंकि मोटर ने इसको इस तरफ क्या लगाई है, Force लगाई है। तो उसी डायरेक्शन में, बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में आपकी इक्वल एंड ऑपोजिट Force लगेगी, जिसके कारण जो फायरमैन होता है उसने जब होस को पकड़ा होता है उसको इस तरफ धक्का लग रहा होता है। इस पाइप को संभालने के लिए, इस होस को संभालने के लिए उसको क्या करना पड़ता है, Force लगानी पड़ती है बिल्कुल उसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में, ताकि वो आगे पीछे ना भाग सके। बात समझ आ गई होगी। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ उसको समझते हैं। ये तो मैंने आपको समझा दिया, बुकिश लैंग्वेज में क्या लिखा है वो भी समझ लेते हैं जो आपने लिखना है एग्जाम में, ठीक है। तो देखिए एक second, okay. For the hose to eject water at high velocity, जो होस है उसके अंदर से जो पानी निकालना होता है हाई velocity के कारण, a force must be applied on the water. पानी के ऊपर क्या करनी चाहिए पड़ेगी, Force लगानी पड़ेगी। किसकी वजह से, किसकी मदद से, which is usually, which is usually done with the help of pump और मोटर। जो किसकी मदद से किया जाता है, पंप और मोटर की मदद से किया जाता है। नाउ अब क्या होता है, now the water applies an equal and opposite force. जो पानी होता है वो क्या करता है, इक्वल एंड ऑपोजिट Force लगाता है। जहां पे ब्रैकेट लगा के लिख लेना, ड्यू टू, ब्रैकेट मत लगाना, Force ऑन द होस, इसके बाद आप क्या लिखोगे, due to Newton third law, ये लाइन ऐड करोगे इसके साथ। सेम लाइन यहां पे भी एक ऐड कर लेना, करेक्शन के यहां पे कर लेना है करेक्शन, यहां से an equal force in opposite direction, ठीक है, is applied on the hose by earth due to, comma लगा के due to Newton third law, ये लिख लेना, उसके बाद सेम रहेगा। समझ गए बात को, क्या करना है। ओके आगे बढ़ते हैं। ये बात मैंने समझा दी।
अच्छा, यहाँ से फिर ये आपका क्या, equal and opposite force on the hose due to Newton third law, full stop. For the fireman to hold the hose he must apply a force on it to overcome the force applied on the hose. अब क्या कहता है कि उस, उस पाइप को संभालने के लिए, उस फायरमैन को उस होस को होल्ड करके रखने के लिए क्या करना पड़ता है, Force को अप्लाई करना पड़ता है, ताकि वो क्या कर सके, ओवरकम कर सके। किसको ओवरकम कर सके, Force को। कौन सी Force जो लग रही है किसके ऊपर, होस के ऊपर, किसके द्वारा, पानी के द्वारा जो लगाई जा रही है, उसको ओवरकम कम करने के लिए फायरमैन को क्या करनी पड़ती है, Force अप्लाई करनी पड़ती है। The higher the quantity and velocity of the water, जितना पानी और जितनी ज़्यादा velocity होगी उस वाटर की जो होस के अंदर से निकल रहा है, coming out of the hose, the greater the force that must be applied by the fireman to hold the, to hold it steady. अब देखिए जितना ज़्यादा पानी उस पाइप से निकल रहा होगा और जितनी ज़्यादा velocity से उसके अंदर से पानी निकल रहा होगा, उतनी ज़्यादा, उतना भी भाई इतनी तेजी और इतना पानी क्यों निकल, इतना तेज और इतना पानी क्यों निकल रहा है उसके अंदर से, क्योंकि इस पानी के ऊपर क्या लग रही है, पंप के द्वारा ज़्यादा Force लग रही है, तो वो पानी भी क्या करेगा, इक्वल एंड ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या करेगा, इक्वल एंड ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या करेगा, Force लगाएगा। बात समझ आ रही है? अगर वो मीन्स फायरमैन को क-, कभी इधर फेंक रहा है, कभी इधर फेंक रहा है, मीन्स ऑपोजिट डायरेक्शन में Force लगा रहा है। अब इस चीज़ को संभाल के रखने के लिए, यानी कि स्टीडी रखने के लिए होस को फायरमैन को क्या करना पड़ता है, उतनी ही ज़्यादा क्या लगानी पड़ती है, Force लगानी पड़ती है। यहाँ पे वही लिखा हुआ है, देखो क्या लिखा हुआ है, the higher the quantity and quantity and velocity of the water coming out of the hose, the greater the force that must be applied by the fireman to hold it steady. Steady रखने के लिए उसके ऊपर क्या करनी पड़ती है, ज़्यादा ही Force लगानी पड़ती है। आई होप बात समझ आ गई होगी। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन देखो, numerical. From a rifle of 4 KG, एक राइफल है जिसका मास कितना है, 4 केजी है। ए बुलेट ऑफ 50 ग्राम, एक बुलेट निकलती है उसके अंदर से कितनी, 50 ग्राम की, is fired with the initial velocity, और इसकी इनिशियल velocity कितनी होती है, 35 metre per second. Calculate the initial recoil velocity of the rifle. आपको इनिशियल velocity फाइंड करनी है, सिंपल सी बात है। बोलता है एक आपके पास राइफल है, ठीक है, उसके अंदर से एक बुलेट निकलती है जिसका अगर वेट कितना है, जिसका मास कितना है, 50 ग्राम है। इस राइफल का बे-, मास कितना है, 40 ग्राम है। इसके अंदर से जो बुलेट निकलती है इनिशियली कितनी velocity से निकलती है, 35 मीटर पर सेकंड स्क्वायर की, अ, 35 मीटर पर सेकंड की स्पीड से, यानी कि velocity से निकलती है। आपको इनिशियल velocity बतानी है जो रिकॉइल मीन्स, देखो मैंने आपको बताया था, क्या बताया था, जब भी आपकी कोई भी गन से या कोई भी राइफल से एक बुलेट फायर की जाती है तो उसको देखना, वो जो गन या राइफल होती है उसको इस तरफ धक्का लगता है अगर बिल-, आपकी बुलेट इस तरफ जा रही होगी, according to Newton third law.
और मैंने एक और चीज़ बताई थी आपका conservation of linear momentum. Conservation of linear momentum क्या बताया था मैंने? बोला था इनिशियल लीनियर मोमेंटम यानी कि P one plus P two equals to क्या होता है, P one plus P two ऊपर क्या लगा होता है, डैश, यानी कि sum of initial linear momentum is always equals to sum of final linear momentum. जहाँ ऐसा ही बताया था P one plus P two equals to constant, यानी कि sum of linear momentum always remain constant, same मतलब है। ठीक है, ये सारी बातें समझ आ गई होगी। तो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें मास दिया हुआ है बुलेट का कितना, 50 ग्राम। थोड़ा सा जूम कर दूं आपके लिए, ये लीजिए। और क्या दिया हुआ है, द राइफल का मास दिया हुआ है हमें, कितना दिया हुआ है, राइफल का मास दिया 4 के जी, और 4 के जी को मैंने ग्राम में कन्वर्ट कर लिया तो कितना हो जाएगा, 4000 ग्राम हो जाएगा। Initial velocity of the bullet fire, bullet की जो आपकी velocity है वो कितनी है, 35 मीटर पर सेकेंड है। हमें रिकॉइल velocity फाइंड करनी है, तो कितनी है वो मान लीजिए कितनी है, we to है, कितनी है, we to है। देखिए पहले राइफल बिल्कुल ऐसे स्टेशनरी खड़ी थी, हिल थोड़ा ना रही थी, चल थोड़ा ना रही थी। आपकी राइफल और आपकी बुलेट वो कैसी थी, रेस्ट में थी। अगर दोनों रेस्ट में थे तो मीन्स velocity ऑफ किसकी velocity, velocity initial velocity of rifle is zero and initial velocity of bullet is also zero. दोनों velocity क्या होंगी, जीरो होंगी। तो दो, मुझे लीनियर मोमेंटम निकालना होगा तो लीनियर मोमेंटम कैसे निकालते हैं बताओ मुझे। लीनियर मोमेंटम क्या होता है, mass into velocity. Linear momentum का फार्मूला क्या होता है, mass into velocity. तो इनिशियल देखो, since the rifle was initially at rest the initial momentum क्या होगा, तो यहाँ पे हमें पता है क्या होता है, M one plus M one into U one plus M two into U two. M one तो आपका दिया हुआ कितना दिया हुआ है, 50 ग्राम, और एम टू भी दिया हुआ कितना है, 4000 ग्राम। You one zero है, you to भी कितना है, जीरो। क्यों? क्योंकि राइफल और बुलेट दोनों क्या थे आपके, रेस्ट में थे। दोनों कैसे थे, रेस्ट में थे। आप अगर ऐसा नहीं लिखना चाहते हो, मैं इसको ऐसे बता देता हूँ, आप इसको ऐसे कर लेना, ये काट दो पूरा इतना, ये भी, ये भी लाइन काट दो, ये पूरा काट देना आपने। Since the rifle was initially at rest, therefore, next step आएगा देयरफॉर, क्या आएगा स्टेप देखो, मैं यहाँ पे करवा रहा हूँ, therefore U one equals to zero and U two equals to zero. According to law of conservation, according to law of conservation of linear momentum, मैंने नाम बता दिया, आपने पूरा लिखना है। क्या होता है, M one U one plus M two U two equals to क्या होता है, M one V one plus M two V two. बात समझ आ रही है? अच्छा देखो यहाँ पे U one U two तो जीरो है, एम वन क्या है mass of the bullet and M two क्या है मास ऑफ द राइफल। तो ये मास ऑफ बुलेट कितना है फिफ्टी इंटू जीरो प्लस ये कितना है four thousand into zero equals to, इधर वैल्यूज पुट कर लो, वैसे इसको अंदर अभी वैल्यू पुट करने की ज़रूरत नहीं, आप फिलहाल ऐसे ही रहने देते हैं, M one V one plus M two V two. थोड़ी देर बाद वैल्यू डालते हैं क्योंकि हमें पता है, एक सेकेंड, हमें पता है ये चीज़ क्या हो जाएगी, five fifty into zero zero, four thousand into zero zero, तो जीरो प्लस जीरो करेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो ही आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, zero equals to M one V one plus M two V two. बात समझ आ गई कि नहीं आ गई? हमें क्या फाइंड करना है, हमें फाइंड करना है velocity ऑफ रिकॉइलिंग velocity. देखो जब भी, जब आपने फायर किया तो राइफल जो है पीछे की तरफ उसको दिक-, धक्का लगा कुछ velocity के साथ, जब उसको पीछे की तरफ कुछ धक्का लगा कुछ velocity के साथ, तो भी वी वन, आपकी वी वन दी है, वी वन कितनी दी हुई है, वी वन दी हुई है थर्टी फाइव मीटर पर सेकेंड। आपको क्या फाइंड करना है, वी टू फाइंड करना है, यानी कि रिकॉइल velocity, जो राइफल पीछे की तरफ धक्का लगा उसको फाइंड करना है आपको। तो उसको फाइंड करने का तरीका क्या हो जाएगा, ये नोट कर लिया, कर लिया आपने। तो आप क्या करो, आपको वी वन फाइंड करना है, जिस चीज़ को फाइंड करना हो तो उसको उधर ही रहने देता है, दूसरी चीज़ों को दूसरी तरफ, इसको मैं इधर भेज देता हूँ। हमारा मैथमेटिक में रूल होता है जिसको फाइंड करना है उसको एक तरफ रखो, बाकी सारी चीज़ें दूसरी तरफ भेज दो। तो मैं क्या करूँगा, इसको इस तरफ भेज देता हूँ, इसको इस तरफ भेज देता हूँ। तो देखो क्या होता है, एम टू वी टू माइनस का हो जाएगा और जहाँ क्या आ जाएगा एम वन वी वन। फिर उसके बाद आपको वी वन फाइंड करना है कि वी टू फाइंड करना है, आपको वी टू फाइंड करना है। तो आप माइनस एम टू को इस तरह भेज दो, इधर मल्टीप्लाई है तो उधर जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, V two equals to minus M one V one upon M two. क्या ये बात समझ आ रही है? Okay, V two equals to M one की वैल्यू पता है हमें, माइनस तो लगा हुआ है, एम वन की वैल्यू कितनी है फिफ्टी ग्राम, वी वन की वैल्यू कितनी है थर्टी फाइव और एम टू की वैल्यू कितनी है फोर थाउजेंड, यही है। और इसकी कैलकुलेशन कर लेनी है, कैलकुलेशन यहाँ पे देखो की हुई है आपके लिए, तो आपने वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी, जब इसको कैलकुलेट करोगे आपको कितना मिल जाएगा minus zero point four three metre पर सेकेंड। इस तरह से इसको आपने सॉल्व कर लेना है। देखिए टाइम सेवनटीन मिनट का लेक्चर हो चुका है, मैं ज़्यादा लंबा लेक्चर नहीं रखना चाहता। ये फोर्थ क्वेश्चन हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे आपके साथ। आज का लेक्चर मैं यहीं पे रखता हूँ। Bye bye, have a nice day.